मालदिव के राश्ठपती मोईजु के भारत विरोधी रुख का खामियासा अब मालदिव उठाने लगा है और सबसे बड़ा और तकड़ा जटका अब लगा है खुद राश्ठपती मोईजु को जब उनकी पार्टी को सियासत की बिसात पर भी एक बड़ी हार का सामना करना पड़ा है दरसल उसकी वज़े भी भारत विरोध ही बताई जा रही है दरसल राश्टपती बनने से पहले माले के मेयर थे मुईज्जू और मेयर पद छोड़कर राश्टपती का चुना उन्होंने लड़ा और ये चुना जीत गए और ऐसे में माले में हुआ है मेयर पद का और इस चुनाओ में ही माल्दीव की जनता ने खासतोर पर माली की जनता ने राश्टपती मुईज्जू को आइना दिखा दिया है उनके इस तरह के परताओ के लिए उन्हें एक तरह से ससा भी दे दी है मुईजू की पार्टी को इस मेयर चुनाओ में करारे शिकस्त का साम मौईजू का था उसे लेकर के जनता भी आहत है क्योंकि भारत लगातार उनके एक मित्र देश के तौर पर मालदिव से विवहार करता रहा लेकिन राश्ट्पती बनते ही मौईजू का विवहार बदला बदला सा नजर आया मालदिव के परंपरा ये रही कि जो भी वहार इश के दौर पर मालदिव को मानिता दी थी देश का दर्जा दिया था और तब से ही भारत मालदिव की लगातार मदद भी करता रहा है ना सिर्फ आर्थिक मदद बलकि सैन्नी मदद भी भारत की ओर से की गई दो ध्रू हेलिकॉप्टर भी दिये गए थे लेकिन वक्त के सा साथ वहां की लीडर्शिप ने जिस तरह से प्रो चाइना एक्टिविटे शुरू की उसके बाद ना सिर्फ मालदिव को नुकसान हो रहा है बलकि एक बड़े करज के बोज तले भी वो दबा हुआ नजर आ रहा है और ऐसे में ताजा उदारन था मौईजू का जिनोंने प 58 दिन बाद ही उनकी जनता ने उन्हें आइना दिखा दिया कि उनका ये कदम उनके और देश के यानि मालदिव के हित में नहीं है मालिक के मेर का चुनाओ हुआ और यहां मौईजू की पार्टी को एक करारी शिकस्त का सामना करना पड़ा और वहां जीती प्रो भारत उससे बिलकुल पसंद नहीं करती यानि साफ संदेश है कि जिस तरह से मौईजू के कदमों से देश को नुकसान हो रहा है ना सिर्फ आर्थिक तोर पर बलकि अब सियास्त की बिसात पर भी एक बड़ा नुकसान उन्हें उठाना पड़ा है और उमीद इस से जनता ये कर र